भाई दूच भाई और बहन का पवित्र त्योहार माना गया है और ये त्योहार पून हर्शोल लास के साथ दिपावली के दो दिन बाद मनाया जाता है कार्तिक मास की धुतिया तिथी को ये तिवहार मनाया जाता है और इसको यम धुतिया के नाम से भी जाना जाता है इस दिना विवाहिता बहने अपने भाईयों को तिलक करती है और उनको नारियल, गोला, भेट देती है विवाहित बहनों के घर भाई चाते है और बहने अपने भाई को भोजन खिलाती है उन्हें दिलक लगाती है और भाई भी अपनी बहनों को उपहार रूप में कुछ ना कुछ अवश्य देते है इस त्योहार की शुरुवात कब से हुई और किसके द्वारा इस त्योहार को पहले मनाया गया इसके विशय में कहीं कथाएं प्रचलित हैं आईए उन्हें से कुछ कथाएं आप सभी भक्तों को सुनाते हैं क्यों भाई दूज का हम सारे त्योहार मनाते हैं त्योहार मनाते हैं आओ भाई दूज की तुमको कथा सुनाते हैं क्यों भाई दूज का हम सारे त्योहार मनाते हैं त्योहार मनाते हैं आओ भाई दूज की तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बेहन का ये क्यों हाल इसे बनाता सब संसार कार्दिक मास में शुकल पक्ष की इरतियादि थियाए भाई दूच का त्यारा उच सव सारी दुनिया मनाए भाई बेहन का बड़ा ही सुन्दन पावन ये त्योहा अपनी बेहन को भाई देता है सुदिन उपहा बेहना भाई के बस तक पत्टी का लगाती है और भाई के हाथ में वो अलावा बांधती है भाई के लंबी आयों की काम न मांगती है बेहन अपने भाई पर हती प्यार लुटाती है भाई भी अपनी बेहनों पर प्यार लुटाते है हाँ प्यार लुटाते है आओ भाई दुझे के तुमको कथा सुनाते है हम कथा सुनाते है भाई बेहनी का ये त्योहार इसे बनाता सब संसार भाई बेहनी का ये त्योहार इसे बनाता सब संसार कब से इसकी शुरुवत है आओ तुमें बताए कई कथाए है इसकी उनमें से कुछ तुमें सुनाए सूर्यदेव की पतनी संग्या की थी दो संता यम राज था नाम एक का दूजी का यमुनाना कई बार यमुनाने यम को अपने धर पे बुलाया ज्यस्तता के कारण लेकिन वो कभी ना जा पाया इक दिन बैठे बैठे भाई यम के मन में आया अपनी बहन के घर जाने का उसने विचार बनाया भाई यम अपनी बहना के घर पर जाते हैं हाँ घर पर जाते हैं आओ भाई दूजी के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बेहन के ये क्यों हाँ इसके मनाता सब संसार बाई दहने का ये त्योहाद इसे मनाता सब संसाद दरक के सब जीवों को जाने से पहले मुक्त किया उसके बाद अचानक अपनी बेहन के घर पहुचा देखके यम भाई को यम न बहुत ही हरशाई अपने प्यारे भाई पे उसने बहुत ही प्रीत लुटाई बेहन ने अपने यम भाई का खूब किया सतका तरह तरह के बनाके उसको खिलाए तब आहाई खाना खिलाके भाई के माधे ठीका लगाया था उसके बाद में भाई के हाथ में गोला थमाया था यम भाई अपनी बेहना पर प्यार लुटाते हैं, हाँ प्यार लुटाते हैं आओ भाई दूझे कि तुमको कथा सुनाते हैं, हम कथा सुनाते हैं भाई बेहन का ये क्यों हाद, इसे मनाता सब संसाद पैसन हुआ यम भाई अपनी बेहना से बोला जो भी चाहो वर मांगो मुझे से प्यारी बेहना यम ना बोली भाई यदि तुम मुझे कुछ देना चाहो प्रती बर्ष इस दिन मेरे घर में तुम दरूर आओ इस दिन कोई भाई अपनी बेहन के घर में आए बेहन भी भोजन खिला के भाई माथे तिलक लगाए उन दोनों को आप कडर न भैया कभी सताए और नहीं कुछ मांगे आपकी बेहना इतना चाहे अपनी बेहन को यम भाई ये वर दे जाते हैं आओ भाई दुझ कि तुम को कथा सुनाते हैं भाई बेहन का ये क्यों हाल किसे बनाता सब संसार भाई बेहन का ये क्यों हाल किसे बनाता सब संसार यम भाई अपनी बुना बहना से तब बतलाई इस दिन जो भी भाई बेहन ये मुना न दिया में नहाए भाई बेहन को मेरा प्रगोप कभी न सताएगा मेरा आशरवाद भी दोनों को मिल जाएगा प्रतिवर्ष वो बेहन को ने कादे के विश्वा कई तरह के देव पहार वो पहुचे अपने निवास जिस दिन यम अपनी प्यारी पहना के घर आए कार्दिक मास के ध्लतियात थी भक्तों वो कहाए भाई दूच का इसी लिए परव मनाते हैं सब परव मनाते हैं आओ भाई दूच के तुमको कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये क्योहार इसे मनाता सब संसार भाई बहन का ये त्योहाद इसे मनाता सब संसा तब से विवाहित बहना के घर भाई जाते हैं बहन के खातिर तब भाई उपहार भिलाते हैं बहन भी अपने भाई को भोजन करवाती हैं भोजन करवा कर माथे पर टीका लगाती हैं टीका लगा कर भाई को वो भोला देती हैं उसकी लंबी आयों के लिए काम न करती हैं सदा सुखी रहे भाई मेरा देती है आशिरवा दुख न आये जीवन में हो सुख की सदा वरसा बहन की रक्षा के लिए कसम उठाते हैं भाई कसम उठाते हैं ऑु भाई दुझ कि तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये क्योहात किसे मनाता सब संसार बाई देहने का ये त्योहाल किसे बनाता सब संसार एक कथा और भाई दूच की आज बताते है श्री कृष्ण से जुड़ी कथा वो तुम्हे सुनाते है राक्ष सुनर कासुर को मारने के बाद जब मुहन अपनी बेहन सुबत्रा के घर आये थे कदिन फूलों की माला से सुभत्रा ने किया था स्वागत श्री कृष्ण के माथे पर उसने लगाया तिलत कब से भाई दूच कई बर्व मनाया जाता इस दिन भाई अपनी बेहन के भर पर है जाता बात ये हमको कुछ पोराणिक तथे बताते हैं हा तथे बताते हैं आओ भाई दूच के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई देहन के ये त्योहाद इसे मनाता सब संसार भाई देहन के ये त्योहाद इसे मनाता सब संसार देपा बले के दो दिन के बाद ये पर्व है आता भाई दूच को यमधितिया भी भग तो कहा जाता इस दिन प्राता अठ कर जल्टी करते हैं असरा उसके बाद में विश्णु गनेश जिका करते हैं ध्यान भाई दूच पूजा के लिए खिर थाली सजाए जाती रोली मोली खूल सुपारी मिठाई रखे जाती चावल के मिश्रण से भत तो चौक सजाया जाता चावल के इस चौक पे फिर भाई बिठाया जाता शुब महूरत में बहन से खिलक कराते हैं भाई किलक कराते हैं ओ भाई दुम्जे कि तुमको कथा सुनाते हैं भाई बेहन का ये त्योगार किसे मनाता सब संसार तिल्क लगा कर बहना भाई को है मिठाई के लाती पान पूल और चने पता से देती है गोला सुपारी इसके बाद में प्यार भाई की बहना आरती करती बहना को पुतार की भाई से सोगात है मिलती इस दिन यम पूचा से अकाल बित्यू नहीं होती भाई बहन को यम राज की किरपा है मिलती हिंदु धर्म का सबसे ही पावन है ये त्योहार इस त्योहार से भाई बहन में बढ़ता है मनोहार हसी खुशी से इस त्योहार को सारे मनाते हैं हाँ सारे मनाते हैं आओ भाई दूज के तुमको कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं भाई बहन का ये त्योहार इसे बनाता सबसंसार भाई बहन के त्योहार इसे बनाता सबसंसार